एवरीवन, आज की वीडियो में class 8 की social science की worksheet नंबर थर्ड सॉल्व हो रही है, जिसकी डेट है आपकी 12 April 2021। आज की worksheet जो है बच्चों वो आपकी ज्योग्राफी के चैप्टर फर्स्ट रिसोर्सेज से ली गई है, जिसमें आज हम ह्यूमन रिसोर्सेज टॉपिक पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट इसका पैराग्राफ देखते हैं, उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर देखेंगे। All the things which meet the needs of human beings are called resources. तो जितनी भी चीज़ें होती हैं बच्चों, जितने भी आपके, अ, थिंग्स होते हैं जिसका भी यूज़ ह्यूमन बीइंग करता है अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, वही रिसोर्स कहलाता है। जैसे कि आपकी, आपका पेन हो गया, आपकी नोटबुक हो गई, आपकी वाटर बॉटल हो गई, हर चीज़ जो भी आपकी ज़रूरत को पूरा करता है, आपकी नीड को पूरा करता है, उसे ही हम रिसोर्स कहते हैं। Human resources are the capital that can be used in production, hence human beings is considered the most important resources. जो, अ, ह्यूमन होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज में से एक होता है, ठीक है। Education and, uh, health help people to make valuable resources. जो एजुकेशन है हमारी, जो शिक्षा है, इसके अलावा जो भी हमारा स्वास्थ्य है यानी कि हेल्थ है, वो लोगों को बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल बनाता है, ठीक है। बहुमूल्य संसाधन बनाने में लोगों को हेल्प करता है। Human transfer the nature given substance material through his knowledge into useful resources which are called man made resources, ठीक है। अ, जो ह्यूमन होता है वो हमें नेचर से जो भी चीज़ें मिलती हैं, नेचर से, अ, कुछ भी चीज़ हमें मिलती है तो उसको अपने अकॉर्डिंग यानी अपने यूज़ के अकॉर्डिंग उसको अपने स्किल की वजह से उसे, अ, चेंज कर देता है, ठीक है। जैसे अगर हमें नेचर से वुड मिल रहा है, लकड़ी मिल रही है, ठीक है, तो उसका हम कैसे कैसे यूज़ करते हैं, उसको हम, अ, टेबल की तरह यूज़ कर लेते हैं, उसके अलावा हम चेयर की तरह यूज़ कर लेते हैं, उसका हम पेपर बना लेते हैं। तो इसे ही मैन मेड रिसोर्स कहते हैं, जो कि हमें, अ, नेचर से जो भी नेचर की चीज़ें मिलती हैं उसको हम अपनी स्किल की वजह से, अपनी एबिलिटी की वजह से उसको अपने लिए यूज़फुल थिंग्स में चेंज कर देते हैं, इसे ही हम मैन मेड रिसोर्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल मेडिसिन हो गया, स्कूल हो गया, हॉस्पिटल्स हो गए, रोड्स हो गए, फैक्ट्रीज हो गई, ठीक है। There are some, there are some important man made resources without which the life of human beings will be stopped, such as means of transfer, tele-, transport, telephone, television, mobile phone, computer etcetera. आज के टाइम पे ऐसी बहुत सी, अ, मैन मेड चीज़ें हैं, बहुत सी मैन मेड रिसोर्सेज हैं आपके बच्चों, जो अगर हमारी लाइफ में ना हो तो शायद हमारी लाइफ, अ, स्टॉप हो जाएगी। लाइक ट्रांसपोर्ट हो गया आपका, ठीक है, टेलीफोन हो गया, टेलीविज़न हो गया, मोबाइल फ़ोन्स हो गए, कंप्यूटर हो गए, इनके बिना आज के टाइम पे शायद हम अपनी लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर सकते। In this way man is creative and social animal in a production institution more than object और रिसोर्सेज। ओके, उसके बाद आपके लिए एक एक्टिविटी दी गई है बच्चों, see the following name and make a list of human resources created, uh, from them. Like first है आपका ट्री, ठीक है, तो ट्री से हम क्या-क्या बना सकते हैं, लाइक टेबल, फर्नीचर बनता है, चेयर बनता है, ठीक है। ट्री है, ट्री से आपकी, अ, वुड आएगी, वुड से जो ह्यूमन होता है वो टेबल बना लेगा, फर्नीचर बना लेगा, चेयर बना लेगा। आयरन से कार बन सकती है, विंडो बनता है, लॉक बनता है।
उसके अलावा कॉटन है, कॉटन से हम शर्ट हो जाती है आपकी, थ्रेड होता है, कर्टन्स होती हैं, वाटर, ठीक है, वाटर से पावर यानी कि बिजली बनती है, इरिगेशन में यूज़ होता है, कुकिंग में यूज़ होता है खाना बनाने के लिए, क्ले से हम स्टेचू बना सकते हैं, पॉट्स बना सकते हैं, टॉयज़ बना सकते हैं, ठीक है। By understanding the above text we can say that humans are considered uh, resources because they convert the object present in nature into resources according to their needs and abilities. तो हम कह सकते हैं कि जो जो मनुष्य होता है यानी जो ह्यूमंस होते हैं वो किसी भी तरह के रिसोर्स को अपनी ज़रूरतों के हिसाब से और अपनी एबिलिटीज़ के हिसाब से उसको चेंज कर देते हैं। जो भी हमें नेचर से चीज़ें मिलती हैं उसको हम चेंज कर देते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, हमें जिस भी चीज़ की ज़रूरत होती है। जैसे आप शुगर कैन का एग्जाम्पल ले लो, ठीक है, गन्ना है तो उसको हम किस में चेंज कर सकते हैं, हम शुगर में चेंज कर देते हैं क्योंकि हमें शुगर की ज़रूरत है। उसी तरह नेक्स्ट पॉइंट है human resources is important because human abilities and skill help in making natural materials valuable and useful resources. तो ह्यूमन रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जितने भी ह्यूमंस, जो भी ह्यूमंस की एबिलिटीज़ होती है, उनकी जो स्किल होती है, वो किसी भी नेचुरल थिंग्स को और ज़्यादा वैल्यूएबल बना देता है और ज़्यादा यूज़फुल बना देता है, ठीक है। और थर्ड पॉइंट है man made resources are those resources that humans create using natural materials. Like उसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका ट्रांसपोर्ट, ठीक है, आपकी मेडिसिन्स हो गई, आपके इंस्टीट्यूशंस हो गए, स्कूल हो गया, हॉस्पिटल्स हो गए, कितनी सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं बच्चों। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है what do you understand by human resources, तो आप इसका आंसर यहीं से लिख सकते हैं, ये पूरा आ जाएगा यहाँ तक, फर्स्ट पॉइंट जो है वही इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है why is human resources important, तो इसका आंसर भी यहीं से हो जाएगा बच्चों। ये देखिए human resources is important because human abilities and skill help in making natural materials valuable and useful resources. Okay, उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है आप वो यहाँ से कर सकते हैं, name the man made resources that have made our life more simple. तो इसमें आप लिख सकते हो लाइक स्कूल, हॉस्पिटल्स, ट्रांसपोर्ट लिख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मोबाइल फ़ोन लिख सकते हो आप और कंप्यूटर लिख सकते हो, ठीक है, what ever. Question number four है which man made resources do you love the most and why. ऐसी कौन सी मैन मेड रिसोर्सेज है जो आपको बहुत पसंद है और क्यों। तो इसमें आप लिख सकते हो the man made resources which I love the most my mobile phone because in mobile phone we can play online games, we can chat with our friends, we can study, ठीक है। कि मोबाइल फ़ोन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है आज के टाइम पे, तो उसकी ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसी में हम अपना टाइम पास करते हैं, हमारी पूरी स्टडी इसी में हो रही है, हम अपने फ्रेंड्स से बात भी इसी की वजह से करते इसी की वजह से करते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट, आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.